भाजपा सांसत दूसरे के इशारे पर भौक्ते हैं यह बात मुके सैनी की तरफ से भारतिय जन्तापाठी के सांसत अध्य निशाद के लिए कई गई थी और अब इसका जबाब देते हुए भारतिय जन्तापाठी के सांसत अजय निशाद ने कहा है कि भारतिय जन्तापाठी क साथ रहना है तो योगी आदिप्ते नात जिंदा बाद बोलना ही पड़ेगा और अगर नहीं बोलेंगे तो उन्हें समझ में आ जाएगा मुझा फर्पूर से भाजपा सांसत अजय निशाद ने आगे कहा कि सबसे पहले तो मंत्री मुकेश शेहनी को मुके मंत्री योगी जी से माफी मांगनी चाहिए मुकेश शेहनी अजय निशाद को भौकने वाला करार देते हैं तो भारतिय जंदा पार्टी के सांसत कहते हैं कि हम भौकते नहीं मल्की दहारते हैं पुरा मामला यह है कि मंत्री मुकेश शेहनी ने कुछ दिन पहले कहा कि उत्तर प्रदेश में न जोगी आदित्यनात के हाथो निशाद समुदाय को मेच दिया है इधर विकाशिल इंशान पार्टी के एक और विधायक थे जिनका नाम मुसाफिर पास्वान है उनके निधन से उनकी सीट भी खाली हो गई है और इसी सीट पर चुनाव के बारे में बोलते हुए भारतिय ज इंसान पार्टी के मुख्या को पसंद नहीं आई और फिर बात बिगरती चली गई अब नमस्कार में नाम है मोहित कुमार सिंग और आप देखने हैं अमरा विशेश कारिकरम एक्स्प्लेनर पूरी कहानी शुरू होती है विकासीर इंसान पार्टी के विधायक रहे चुके मुसाफिर पास्वान के निधन के बाद उनके निधन के बाद जब उनकी स्रीट खाली होती है तब भारतिय जंता पाठी के सांसत कहते हैं कि मुकेश सहनी तो अनुकंपा वाले नेता हैं अब इस बात पर मंत्री मुकेश शैनी भलग गया और उन्होंने भारतिये जंता पार्टी के सांसद अजय निशाद को कह दिया कि वे दूसरे के इशारों पर भौगते हैं इसके बात से पूरा मामला चल पड़ा इसी बीच मुकेश शैनी की तरफ से एक पत्र लिखा गया और अब भारतिये जंता पार्टी के सांसद वडग गये और फिर उन्होंने कहा कि अगर भारतिये जंता पार्टी में रहना होगा या भारतिये जंता पार्टी के साथ चलना होगा तो योगी आदिप्तनाथ का जिंदाबाद वाला नारा तो बोलना ही पड़ेगा भारतिये जं से माफी भी मांगनी चाहिए आगे एक परकार से चेतावनी देते हैं कि अगर योग यादित तनाथ जिंदाबाद का नारा नहीं बोलेंगे तो उन्हें समझ में आ जाएगा अजर निशाद की तरफ से यह सवाल भी पुछा गया कि जो खुद को सन्ना फमल्ला कहते हैं उन्ह हच तक कह दिया कि अगर मुकेश सेहनी में सुधार नहीं आता है तो फिर जब अगला चुनाओ आएगा तब भारतिये जनता पाती को उनके बारे में बिचार करना पड़ेगा बहर्टत का इशारा था कि अगर मुकेश सेहनी नहीं मानते हैं तो अगले चुनाओ के समय अलास समाज का बेटा आज अपने दंप्रक यहां तक पहुंशा है और सरकार भी चला रहा है। वे इस बात को भी बोलते हैं कि हम समझ होता मतलब की गटवंधन उस पाटी से ही करेंगे जो हमारी मांग को मालने के लिए तयार रहेगी। की तरफ से कोई प्रत्किरी आती है तुसे हम आप तक पहुंचाएंगे इस वीडियो को ही समाप्ट करते हैं वीडियो को शेर कीजिएगा और अगर फेस्बूक पर देखने हैं तो पेश को लाइक कर लीजिए तथा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं पिर वीडियो में कैमरी की पीछे खड़े हों परकाश और मैं मुहित कमार सींग बहुत बहुत धन्यवाद